जारकर्ट की मुख्य मंतरी हिमत सुरेन के निर्देश पर नगर विकास और आवास विभाग लिर राज्चे के शहरी छेत्र में किये गए अनधिकृत आवासी निर्माण को नियमत करने के दिशा में करवाई शुरू करती है विभाग के द्वारा इसके लिए अनधिकृत आवासी निर्माण के नियमत करन के लिए योजना 2022 का प्रारूप तयार कर लिया गया है मुख्य मंतरी ने योजना को सहमती दे दी है योजना के देट 31 दिसमर 2019 के पहले निर्मित आवासी और गैर आवासी भवनों का नियमत करन हो सकेगा तो शहरी छेतर में किया गया अनधिकृत विच्रित निर्माण को नियमत करन शुरू के माद्यम से नियमती करन को लेकर जार्खन अधिनियम 2011 अधिसूचित किया गया था एकिन काफे संख्या में लोग इस अफसर का लाब नहीं उठा सके फिर राज्य सरकार ने अनधिकृत निर्माण को नियमत करने के लिए योजना 2019 अधिसूचित किया गया लेकिन विभिन निकायों और प्राधिकारों तथा विभिन संगठनों ने प्राप्त जानकारी के नुसार ये योजना भी विभिन कारणों से आम जनता को रियायत पहुंचाने में विशेश कारगर्ड साबित नहीं हो सकी तो इदर राची में सिक्षक सरकों पर उतर है अपनी चार सूतरी माओं को लेकर सीएम आवास का घेराव करने की कोशिश भी हुई लेकिन इससे पहले की मामला वेगरता मौके पर स्वास्त मंत्री बनना गुपता पहुंचते हैं और सब कुछ शान्त हो जाता है पूर रिपोर्ट देखिए जार्खन की हिमन सुरिन सरकार इन दिनों काफी मुश्किलों का सामना कर रही है एक और एडी लगदार हिमन्त सरकार पर दवाब बनाय हुए है तो वहीं दूसरी और अखिल जार्खन प्रातमिक सिक्षक अपनी चार सूत्री मांगों को लेकर सीम आवास का घेराव करने पहुंचे थे लेकिन रास्ते में ही पुलिस ने उन्हें बैरिकेडिंग लगा कर रोक दिया और तमाम सिक्षक वहीं धरने पर बैठके सरकार के खिलाफ नारिबाजी शुरू कर दी इन सिक्षकों की जो चार सूत्री मांगे हैं उनमें सबसे पहली मांग गया है कि उनसे सिक्षण के अलावा गैर सैक्षनिक कारियों से मुक्त किया जाए जणगर्ना, मिड़े मील या फिर दूसे सर्वेक्षन कारियों से इन्हें अलग रखा जाए इसके अलावा उनके चटे वेतन मान में जो विसंगतियां हैं उन्हें दूर किया जाए मेसीपी के तहट जो राज्य सरकार के अन्य कर्मियों का वेतन तै है उसी तर्ज पर सिक्षकों का वेतन तै हो इसके साथ ये अंतर जिला स्थानेंदरन पर ततकाल रोक लगाई चाहे सरकार का ये दावा बिल्कुल जूटा है बिल्कुल खोकला है आज हमारे सिक्षक वर्क के अंदर पढ़ा नहीं सकते हैं वो जब वहां जाते हैं तो उनको गैर सैचनी कारियों में लगा दिया जाता है राशन कार्ट बनवाया जाता है जन्परमान पत्र बनवाया जाता है जाती परमान पत्र बनवाया जाता है मतलब की पढ़ाने के अलावा सारे काम में उनको लगा दिया जाता है हमारी मांग है कि हम सिख्षकों को गैर सेक्षिन कारी जिन से जितने भी हैं उनसे मुक्त किया जाए और हमको केवल और केवल पढ़ाने दिया जाए मतला आप कर रहे हैं कि सरका अच्छी काम कर रही है हमारे सिख्षकों को पढ़ाई छुरूआ कर करके मतला जो है सो बच्छों का जाती प्रवानपत्र बुन वारी है बच्षों का जन प्रमान प्रवारी है मतले बच्छों का वैंक खथा खुलवा रही है इस तरह से अंगीनाद गैड सैचनिक काज करा रही है आप कहते हैं कि अच्छा काम कर रही है हम जा रहे हैं मुक्मंत्री अवासा घ्राव करने के लिए हमारा चार सुत्री मांग है में सीपी सिख्षकों को दिया जाए हलकि ऐसा नहीं कि सरकार इन्हें नजर अंदाज कर रही है मौके पर तुरंत ही स्वास्त मंत्री बनना गुपता पहुँचके प्रदाशन कर रहे सिख्षकों के साथ जमीन पर ही बैठके और हाथो हाथ सरकार ने इनकी दो मागु को स्विकार भी कर लिया गुरू ब्रह्मा, गुरू विष्णू, गुरू साक्षात महेशुरा गुरू का ग्यान है तब नबनना गुपता मंत्री बना तो गुरू के लिए तो आना ही होगा तो गुरू के लिए थोड़ा प्रोटोकोल भी तूट गया तो क्या हुआ प्रोटोकोल भी तूटके दी महांनिया मुख्यमंत्री बहुत संभिधन के लिए और मानिये मुख्यमंत्री जी इसे बाचित कराकर इनका रास्ता निकलना चाहिए और रास्ता निकालने का प्रेयास होगा आपको बता दे कि सिक्षिकों ने अपने मागू को रखने के लिए चार चरणों का एक आंदोलन चलाया इसके लिए एक चरण में सिक्षिकों ने कई सांसिदों और विथायकों को मांग पत्र सौपा था और आज तीसरे चरण में राची खूच किया गया रफ्तार मीडिया के लिए राची से नौशाद की रिपोर्ट